EVS ने मैडम ने आपको कल लेसन पढ़ाया था ओवर अर्थ, हमारी धरती। आज हम इसको आपको इसमें एक्सरसाइज करा रहे हैं। Number A, tick the correct answer. Number one, the shape of our earth is, हमारी जो अर्थ की शेप कैसी है? A round, B rectangle, C square. तो राउंड है, ज़मीन गोल है, इस पर टिक लगाया है। Number two, the flat and even part of the land is called, जो फ्लैट प्लेन होते हैं उसको क्या कहते हैं? A mountain, B hill, C plain. तो प्लेन कहते हैं, उस पर पी पे टिक लगाया है। Three, the blue parts of the globe show, जो ग्लोब में ब्लू पार्ट है वो क्या कहलाता है? A land, B mountain, C water. तो ब्लू पार्ट वाटर कहलाता है, तो वाटर में इसमें टिक लगाना है। The high part of the land is called, जो ऊंचा ज़मीन का ऊंचा पार्ट है उसको क्या कहते हैं? A hill, B plain, C ocean. तो हिल कहते हैं पहाड़ी, इसमें टिक लगाया है। नेक्स्ट है बच्चे, how can we keep our earth beautiful, tick the correct sentence. आपने खाली जो ट्रिक सेंटेंस उसी पे टिक लगाना है जो हमारी अर्थ को सुंदर बनाते हैं। प्लांट मोर ट्री, तो अगर ज़्यादा पौधे लगाएंगे तो हमारी ज़मीन सुंदर होगी, इस पे टिक लगाना है। Throw garbage on the land, road पे आप कूड़ा फेंकेंगे, no. Use plastic bag, plastic bag use नहीं करने चाहिए, इसमें भी कुछ नहीं करना आपने। D, try to make less use of cars, तो कार का आपने कम यूज़ करना है, ठीक, जिससे वो धुआं नहीं होगा। Number C, match the correctly. Valley, valley क्या है? कलरफुल फ्लावर, जिसमें कलरफुल फ्लावर होते हैं। ब्राउन क्या है? लैंड है, जो लैंड है ज़मीन है उसका ब्राउन कलर होता है। माउंटेन, माउंटेन किसे कहते हैं? हाई हिल्स, जो ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ होती है उसे माउंटेन कहते हैं। नेक्स्ट है D, fill in the blanks with the word given below. अब वाटर और plains cover most of the earth, हमारी जो अर्थ है किससे कवर है? पानी से, तो इसमें वाटर आएगा। Most of the people live in the, ज़्यादातर लोग कहाँ रहते हैं? प्लेन, तो इसमें प्लेन आएगा। ओके बच्चों, ये आपने बुक में करना भी है, इसको लर्न भी करना है।